This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purposes only. Trading in any form involves risk. So before everything you do, analyze your financials and then decide. We are not responsible for your any kind of losses. 18 plus only. यह चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। इस चैनल द्वारा प्रदान किए जाने वाले सभी विषय केवल शैक्षिक उद्देश्य के लिए है। trading करने के लिए आपकी उम्र कम से कम 18 वर्ष से ऊपर होनी चाहिए। किसी भी रूप में व्यापार में जोखिम शामिल है, इसलिए आप जो कुछ भी करते हैं उससे पहले अपने वित्तीय विश्लेषण का विश्लेषण करें और फिर तय करें। हम किसी भी तरह से नुकसान के लिए जिम्मेदार नहीं है।
दोस्तों आप सभी का स्वागत है day 20 में। आज के दिन हम क्या करने वाले हैं, हम कंपाउंडिंग करने वाले हैं डॉलर तीन के साथ। कितने स्टेप तक जाएंगे, सारी चीजें इस वीडियो के अंदर आपको सीखने को मिलेंगी। टेन डॉलर से स्टार्ट किया था, नाइन्टी फोर डॉलर्स तक पहुंच चुके हैं फिलहाल। मतलब बहुत बड़ी बात है यार, एक अचीवमेंट से फील होती है टेन डॉलर से नाइन्टी फोर डॉलर्स तक। अभी तक अकाउंट ब्लॉक क्यों नहीं हुआ है, लिमिट क्यों नहीं लगी, आप लोगों के सवाल आते हैं। इस वीडियो के दौरान आपके जो सवाल है उनके जवाब आपको जरूर मिलेंगे। और अभी तक आपको क्या-क्या सीखने को मिला है, अभी तक आप सीखे हैं कंपाउंडिंग आप कैसे कर सकते हैं, कितनी कंपाउंडिंग लिमिट आपको रखनी है, कितनी रिस्क आपको लेनी है, प्रॉफिट टारगेट आपको कैसे सेट करना है, आपको लॉस टारगेट कैसे सेट करना है, अपने इमोशंस पे कैसे कंट्रोल करके वहीं पे रुक जाना है, ये सारी चीजें अभी तक आप सीखे हैं। छोटे अकाउंट को बड़े अकाउंट तक पहुंचाने में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आपको आती हैं और आप कैसे उनका सामना कर सकते हैं और कैसे फेस करके आप अपने अकाउंट को बचा सकते हो और प्रॉफिट कर सकते हो, ये सारी चीजें। चलिए आज इस वीडियो I mean day 20 की शुरुआत करते हैं। यार आपको डे 19 तो जरूर याद होगा, अगर फर्स्ट टाइम ये आप वीडियो देख रहे हो, चैनल पे हो, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, रिकमेंड करूंगा चैनल पे जाइए, डे 1 से डे 19 तक देखिए, आपको बहुत चीजें सीखने को मिलेंगी। क्योंकि यार डे 19 को हुआ कुछ ऐसा था कि लॉस हो गया था और हमें हमारा सेशन बंद करना पड़ा था, हमारा लॉस टारगेट हिट हो गया था, ये रीजन था। और हमारा लॉस टारगेट आज हिट हो चुका है ninety four, ninety four point seven eight cents यानी डॉलर्स का। आज के दिन देखते हैं क्या होता है, उम्मीद अच्छे की कर सकते हैं। और आपको पता है बॉलिंगर बैंड की जो स्ट्रैटेजी है लास्ट टाइम मैंने अप्लाई की हुई थी, अभी भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। स्टैंडर्ड डेविएशन 2 था, बेसिक वैल्यू 20 यहाँ पे रखी हुई थी, मैंने इसको डिलीट कर दिया है। और स्टार्ट बेसिक से ही करते हैं। बेसिक का मतलब सबसे पहले चलते हैं इकोनॉमिकल कैलेंडर पे और हम आज देखेंगे कि कौन सी करेंसी पेयर है जिसपे हमें ट्रेड आज के दिन लेनी चाहिए और इग्नोर किसे करना चाहिए। तो अभी आप देखेंगे दो बज के तीस मिनट के बाद सत्रह मिनट पे यूरो की हमें न्यूज़ है, थर्टी टू मिनट्स में भी यूरो की न्यूज़ है। एंड then अगर आप नीचे जाएंगे तो सिर्फ यूरो की न्यूज़ है और सात बजे हमारी कैड की न्यूज़ है। तो इसका निष्कर्ष ये निकल के आता है कि यूरो के जो पेयर्स हैं उसके साथ अभी फिलहाल मैं ट्रेड नहीं लेने वाला हूं, उसको मैं अवॉइड करूंगा। तो सिंपली मेरे दिमाग में जो पेयर आ रहा है वो आ रहा है जीबीपी यूएसडी, जिसके साथ मैं ट्रेड आज के दिन लेना प्रेफर करूंगा। तो मैं यहाँ पे जीबीपी यूएसडी सेलेक्ट कर लेता हूँ, यूरो के जो पेयर्स हैं उनको अवॉइड कर देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे जाएंगे, आप सिर्फ यूरो सर्च कीजिए, जितने भी पेयर्स आएंगे इनके साथ आपको ट्रेड नहीं लेनी है फिलहाल के टाइम पे। जब भी न्यूज इंपैक्ट गिरता है उसके एक घंटे बाद और एक घंटे पहले इंपैक्ट आपको देखने को मिल सकता है। तो ये रीजन है कि मैं थोड़ा अवॉइड करता हूं। अब आज इंटरेस्टिंगली क्या होने वाला है, मतलब कैसे कंपाउंडिंग फॉलो होने वाली है, तो फर्स्ट ट्रेड जो मेरी रहेगी वो रहेगी थ्री डॉलर्स की, सेकंड ट्रेड three plus two dollars यानी जो प्रॉफिट होगा उसके बेसिस पे रहेगी, और थर्ड ट्रेड रहेगी जो बोथ प्रॉफिट होंगे उनको मिला। और तीन स्टेप फॉलो करने के बाद मैं नेक्स्ट कंपाउंडिंग पे नहीं जाने वाला हूं, मतलब मैं सिर्फ तीन स्टेप तक ही रिस्क लूंगा कंपाउंडिंग की। आज के दिन की अगर लॉस टारगेट की बात की जाए तो फाइव डॉलर्स, आपको तो पता ही है फाइव डॉलर्स का हमारा बेसिक टारगेट रहता है लॉस का। इतना अगर लॉस होता है तो हम रुक जाएंगे। प्रॉफिट की बात की जाए तो यार आज थोड़ा सा बड़ा है फिफ्टीन डॉलर्स। ऑफकोर्स यार आप लोग बोलोगे प्रॉफिट टारगेट इतना बड़ा है, लॉस टारगेट मात्र पांच डॉलर का, बहुत नाइंसाफी है। ठीक है यार, एक दो डॉलर ऊपर नीचे जरूर हो सकता है, तो देखेंगे अगर ऐसी नौबत आई तो, लेकिन एक बेसिक स्टैंडर्ड जो है उनको फॉलो करते हैं फिलहाल के लिए। तो हमारी जो फर्स्ट ट्रेड है वो तीन डॉलर की होने वाली है। कौन सी स्ट्रैटेजी आज हम यूज करेंगे? इकोनॉमिकल कैलेंडर फर्स्ट स्टेप हमने क्लियर कर लिया, सेकंड स्टेप स्ट्रैटेजी, तो वो क्या होगी? तो आज हम यूज करने वाले हैं bulls power and bears power. तो चलिए डायरेक्टली चलते हैं स्ट्रैटेजी वाले सेक्शन में, बुल्स पावर बियर्स पावर को एनेबल कर देते हैं और साथ ही मैं पैराबोलिक जो इनके साथ फेवरेट कॉम्बिनेशन बनता है वो यूज करने वाला हूं। अगर आपने स्ट्रैटेजी नहीं देखी है तो आप चेक कर सकते हैं, चैनल के ऊपर अपलोडेड है, प्लेलिस्ट में सारी strategies आपको मिल जाएंगी, बहुत अच्छे से काम आती हैं और अच्छे से यूज आप करना अगर सीख जाते हो तो बहुत हेल्पफुल आपको रहती है। तो यार तीन डॉलर की जो ट्रेड है वो हम अभी करंट सिनेरियो को जज करके लेंगे, जैसा कि मैंने हमने जैसा कि हमने डिस्कस किया था तीन डॉलर की ट्रेड और उसके बाद हम उससे कंपाउंडिंग करेंगे। अगर ये तीन डॉलर की ट्रेड गलती से लॉस हो जाती है, इसके बाद हम दो डॉलर की ट्रेड लेंगे, क्योंकि हमारा लॉस टारगेट पांच ही डॉलर का है। हम वापस से कवर करने की कोशिश जरूर करेंगे, लेकिन तीन डॉलर की वापस से ट्रेड नहीं लेंगे। चलिए यार ट्रेड लेते हैं कि क्या सिनेरियो है उसके बेसिस पे। तो गाइज यहां पे मैं डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए ट्रेड ले रहा हूं। अमाउंट जो है तीन डॉलर आप देख सकते हैं, एक मिनट की टाइमिंग सेलेक्टेड है। मैं थोड़ा सा जूम करता हूं और चलता हूं ट्रेड वाले सेक्शन में, आपको भी दिखा देता हूं एक्टिव ट्रेड। मजे लीजिए ट्रेड के और मुलाकात करते हैं ट्रेड के फिनिश होने के साथ। आप लोगों के मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा, ये ट्रेड मैंने किस बेसिस पे लिया। आप एक पैराबोलिक सार के तीन डॉट्स ऊपर देख सकते हैं और नीचे कोण बनता हुआ देख सकते हैं bulls power and bears power में, और ये रीजन है कि मैंने जो ट्रेड है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में प्लेस की। रिजल्ट आप देख सकते हैं हमारा प्रॉफिट हो चुका है और एज I promise हम कंपाउंडिंग करने वाले हैं आज।
तो यार उससे पहले ना ट्रेड लेने से पहले आपके एक सवाल का जवाब मैं दे देता हूँ। तो यार आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछते हो आपके लिमिट क्यों नहीं लगती सर इस अकाउंट में, तो आप हमेशा ना गौर कीजिएगा, एक करेंसी पेयर पे आपको ट्रेड नहीं लेनी है, ठीक है। मतलब जैसा मैं हर एक बार करेंसी पेयर चेंज करता हूं, या अगर आप सेम करेंसी पेयर भी रखना चाहते हो तो टाइम ड्यूरेशन जो है वो चेंज करो। मतलब ऐसा जैसे आज पांच मिनट के लिए टाइम ले रहे हो, ट्रेड ले रहे हो, कल पांच मिनट के लिए, परसों दस मिनट के लिए लो, उसके अगले दिन बीस मिनट के लिए लो, इस तरीके से आपको ट्रेड लेनी है। और हर दिन आपको लिमिटेड ट्रेड्स लेनी है। ऐसा नहीं आप एक दिन पचास ट्रेड ले रहे हो, एक दिन सत्तर ट्रेड ले रहे हो, उस केस में आपके लिमिट लग सकती है अकाउंट में। और ये मैं करता ही नहीं हूं, सिर्फ चार या पांच सात आठ ट्रेड ली और सेशन क्लोज्ड, और next day currency pair change और बाकी सारी पांच सात ट्रेड ली, सेशन क्लोज। ऐसा अगर आप करेंगे तो आप अच्छे आगे तक जाएंगे बिना लिमिट लगे हुए। चलिए यार अभी नेक्स्ट ट्रेड पे आते हैं। तो पैराबोलिक सार का इंडक्शन तो अभी हमारा नीचे की तरफ आ रहा है, लेकिन अगर बुल्स पावर और बीएस पावर पे ध्यान दिया जाए तो ऊपर की डायरेक्शन में हमें ट्रेड मिल सकती है। तो गाइस जैसा कि आपको पता था कंपाउंडिंग हम यूज करने वाले हैं। तो कंपाउंडिंग मतलब पिछली ट्रेड पे हमारा लगभग लगभग 2.24 डॉलर्स के आसपास, नो सॉरी सॉरी 2.46 डॉलर्स के आसपास प्रॉफिट हुआ था। तो हम दो डॉलर ही कंसिडर करते हैं, तो हम पांच डॉलर की ट्रेड लेंगे। अब यार सवाल ऐसा है कि अगर ये पांच डॉलर गए तो हम तीन डॉलर के अल्टीमेटली लॉस पे आ जाएंगे, I know, but थोड़ा रिस्क लेनी पड़ेगी यार। कंपाउंडिंग का मतलब ये होता है, और तीन स्टेप्स हम फॉलो करने वाले हैं, not more than three, but ठीक है। तो यार आ, अभी फिलहाल what I feel upward direction में जाना चाहिए, पांच डॉलर की ट्रेड। तो यार मैं अपवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड जो है वो लगा रहा हूँ। तो यार होप कर सकते हैं कि बेस्ट के लिए, और देखते हैं कि क्या होता है। तो ये ट्रेड आप एंजॉय कीजिए और उसके बाद हम मुलाकात करते हैं आफ्टर दिस ट्रेड. तो गाइज अभी आप देख सकते हैं मात्र दो सेकंड, एक सेकंड, और मेरी खुशी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हुआ क्या होगा। 4.10 डॉलर्स का प्रॉफिट के साथ ही क्लोज हो चुकी है और अभी तक अभी तक जैसा हमने सोचा था वैसा ही हो रहा है। तो यार गाइज अभी जो है आ, हमारी फर्स्ट ट्रेड प्रॉफिट में क्लोज हुई थी, सेकंड ट्रेड पांच डॉलर के प्रॉफिट में क्लोज हो चुकी है। अगर दोनों के प्रॉफिट को कैलकुलेट करें और हमारी इनिशियल अमाउंट को जोड़ दें तो नौ डॉलर के आसपास, थोड़ा सा ज्यादा नौ डॉलर से हमारी नेक्स्ट ट्रेड होने वाली है, यानी कि दस डॉलर की हम लोग रखने वाले हैं नेक्स्ट ट्रेड। और मैं सिर्फ उन लोगों को कहना चाहूंगा जिनके पास बैलेंस अच्छा है, कंपाउंडिंग करना, लेकिन ज्यादा रिस्क मत लेना भैया, क्योंकि अगर यहाँ पे देखो दस डॉलर का अगर लॉस होता है तो मैं अल्टीमेटली नाइन्टी वन डॉलर पे पहुंच जाऊंगा। तो यार रिस्क है यार, ऑफकोर्स रिस्क ज़्यादा है। अगर आप अपनी श्योर हो अपनी स्ट्रैटेजी को लेके, हंड्रेड परसेंट तो श्योर कोई नहीं होता, बट अगर आप थोड़ा बहुत श्योर हो, क्योंकि मैं हमेशा से कहता हूँ हंड्रेड परसेंट कुछ भी नहीं होता है, स्ट्रैटेजीज नहीं होती है, कोई तरीका ऐसा नहीं होता जिससे आप शॉर्ट शॉर्ट प्रॉफिट ले लो। बस कुछ चीज़ें होती है जिससे आपका प्रिडिक्शन आप थोड़ा और स्ट्रॉन्ग कर सकते हो, इकोनॉमिकल कैलेंडर चेक करके और स्ट्रैटेजी यूज करके और अच्छी सी टाइमिंग पे ट्रेड लेके और एक अच्छे प्लान को फॉलो करके। तो अभी हम दस डॉलर की ट्रेड जो है वो लेने वाले हैं। तो यार जैसा कि अभी आप ग्राफ देख सकते हैं और मुझे लगता है हमें यहाँ पे एक मिनट के लिए नहीं दो मिनट के लिए जाना चाहिए। तो हम जा रहे हैं अभी फिलहाल दो मिनट के लिए और इन्वेस्टमेंट हमारी है टेन डॉलर्स की। जैसे जैसे इन्वेस्टमेंट बढ़ता है ना यार तो टाइम भी मुझे बढ़ाना पसंद रहता है। मुझे लगता है कि हमें टाइम भी बढ़ाना चाहिए, थोड़ा रिस्क कम करनी चाहिए। तो अभी हम क्या करते हैं, अपवर्ड डायरेक्शन में जाते हैं फॉर टू मिनट्स और दिस टाइम हमारी इन्वेस्टमेंट रहने वाली है टेन डॉलर्स की। ट्रेड मैंने प्लेस कर दी है और इसको थोड़ा सा जूम करता हूं ताकि आप भी इसको अच्छे से एंजॉय कर सकें। आपको दिखा देता हूं इस ट्रेड को, देखो, एंजॉय करो एंड फिनिशिंग लाइन पे हम वापस से मुलाकात करते हैं। तो गाइस जैसा कि आपने देखा हमारी जो ट्रेड है वो पॉजिटिवली क्लोज हो चुकी है। हमारा टोटल अमाउंट बैलेंस हो चुका है 109.54 सेंट्स डॉलर्स। तो अब क्या होगा भैया, बहुत बड़ा सवाल है, अब क्या होने वाला है, क्योंकि आज के दिन हमारा प्रॉफिट टारगेट तो हो चुका है कंप्लीट। फिफ्टीन डॉलर्स का टारगेट रखा था, near by fourteen point something dollars के आसपास हम पहुंच चुके हैं और वो भी मात्र तीन ट्रेड्स है। बहुत ही शॉकिंग रिजल्ट्स हैं, बट फिलहाल कोई बात नहीं, हम यहीं पर रुकेंगे, इससे ज़्यादा हम ट्रेड नहीं लेने वाले, क्योंकि जैसा कि मैं प्रॉमिस करता हूं आपसे स्टार्टिंग में ही कि यार जो चीज़ मैं बोलूंगा वहीं पे मैं रहूंगा। ऐसा नहीं कि मैं कुछ भी बोलूं आपको और मैं खुद कुछ भी करूं, नहीं। प्रॉफिट टारगेट जैसे ही हिट होता है हम रुक जाएंगे, लॉस टारगेट जैसे ही हिट होता है हम रुक जाएंगे। आज का प्रॉफिट टारगेट हिट हो चुका है। कोई भी सवाल रहते हैं आपको किसी भी तरीके से आप पूछ सकते हैं मुझसे कमेंट सेक्शन में बेझिझक। ये जो डे सीरीज है आपको कैसी लगती है, क्या सीखने को मिलता है, आप अपने फीडबैक जरूर शेयर करें मेरे साथ। मुलाकात करेंगे और एक्साइटिंग वीडियोस के साथ। Stay tune, keep watching and thank you so much for watching this video till the end.